हेलो एवरीवन, मैं हूं डाइटिशियन मंजू मलिक और आप देख रहे हैं FoodFitness&Fun। तो आज मैं आपके लिए एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूं और एक मिथ को भी मैं ब्रेक करूंगी। तो रिसेंटली मैंने बहुत सारे लोगों को शेयर करते हुए देखा है ओट्स का डाइट प्लान, यानी ओट्स आप खाएं ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में और आपको इससे मैसिव वेट लॉस देखने को मिलेगा। क्या ये डाइट प्लान आपके लिए हेल्दी है? अगर आप इस डाइट को लेते हैं तो इससे क्या बेनिफिट आपको मिलेंगे और क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इस बारे में मैं आपसे डिस्कस करूंगी। इन शॉर्ट, ओट्स अगर आप एक्सेस में कंज्यूम करते हैं तो उसके बेनिफिट्स क्या होते हैं और क्या इसके साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। What will happen if you consume oats on a daily basis? So मैं हमेशा कहती हूँ, मैं खुद बहुत सारी ओट्स की रेसिपी शेयर करती हूँ। Oats are one of the healthiest grain on this planet, यानी उसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। It is highly nutritious, it is rich in fibre, specially beta glucan, जो आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए, आपकी गट हेल्थ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। It works as a prebiotic और आपकी गट ऑरा को ये इंप्रूव करता है। मैक्रो न्यूट्रिएंट के साथ साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी आपको मिलते हैं। इनके अंदर magnesium, manganese, phosphorus, copper, vitamin B one, iron, selenium, magnesium and zinc जैसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। तो यस, ये आपके लिए हेल्दी हैं। हेल्थ बेनिफिट्स की बात करूं तो they are very satisfying in nature. जिन लोगों को डायबिटीज़ है वो लोग अपनी डाइट के अंदर ऐड कर सकते हैं। fibre में रिच हैं तो वेट मैनेजमेंट में, वेट लॉस में आपको हेल्प कर सकते हैं। इसके अलावा कोलेस्ट्रॉल जिन लोगों को है उसे लोअर डाउन में हेल्प कर सकते हैं। They are mostly gluten free, antioxidants में रिच होते हैं। क्योंकि इसके अंदर सॉल्युबल fibre होता है तो कुछ रिसर्च में पाया गया है कि आपको बेली फैट को कम करने में भी हेल्प कर सकते हैं। आपकी स्किन की हेल्थ के लिए अच्छा है ये, आपकी इम्यूनिटी को सपोर्ट करते हैं oats, and they are very easy to add to your diet. So yes, you can add them to your diet, but कितना? Not on a daily basis. क्यों? Let me explain. Number one, जिस तरह की most of the Indians oats अपनी डाइट के अंदर ऐड करते हैं, दे आर प्रोसेस्ड। सो हम लोग Quick oats अपनी डाइट के अंदर ऐड करते हैं which are almost ready to eat. आपको सिर्फ दो या तीन मिनट इन्हें कुक करना होता है and then you can have it. वो इसीलिए क्योंकि ये प्रोसेस्ड हैं बहुत ज़्यादा। तो ओट्स के जो ग्रोट्स होते हैं, दाने होते हैं, उन्हें स्टीम किया जाता है, प्रेस किया जाता है मल्टीपल टाइम्स और फिर कट किया जाता है, इसीलिए ये प्रोसेस्ड हो जाते हैं। Yes, still they are whole but they are processed. तो ऐसे में कौन सी टाइप के आप ओट्स अपनी डाइट के अंदर ऐड कर रहे हैं वो ज़्यादा मैटर करता है। उतना
टाइप के साथ साथ कौन सा कुकिंग मेथड आप यूज़ कर रहे हैं वो भी मैटर करता है। जैसे कि Quick oats जो हैं वो ऑलरेडी हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स के होते हैं, यानी आपका ब्लड शुगर लेवल वो राइज कर सकते हैं। और अगर आप उन्हें ज़्यादा कुक कर देंगे या फिर हमेशा उनकी स्मूदी बनाकर ही पियेंगे तो आपका ब्लड ग्लूकोज उससे राइज हो सकता है और डायबिटीज़ से बचने की बजाय आपको डायबिटीज़ उससे हो सकती है या बढ़ सकती है। तो इसीलिए रोल या फिर Broken Oats को आप यूज़ करें, जिसे ओट्स का दलिया या Steel cup oats भी कहते हैं। ये ग्लाइसेमिक इंडेक्स में लो होते हैं। आप अगर ओवरनाइट ओट्स या बोल्स बना रहे हैं उसमें भी आप रोल ओट्स को इस्तेमाल कर सकते हैं। चीला पैनकेक्स के लिए फ्लावर का यूज़ करें, यानी ओट्स के आटे का। डिनर बोल्स के लिए आप Steel cup oats या दलिया का इस्तेमाल करें।
ऐसे में रोल्ड ओट्स आपके लिए ज़्यादा अच्छे हैं। आप चाहें तो ओट्स का दलिया ऐड कर सकते हैं, ओट्स का फ्लावर ऐड कर सकते हैं, but again not on a regular basis. बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं कि क्योंकि ओट्स जो हैं उन्हें हमेशा रिलेट किया जाता है वेट लॉस से, हेल्दी डाइट से, हेल्दी ईटिंग से, तो पोर्शन कंट्रोल नहीं करते हैं। जो ओट्स का सर्विंग साइज होता है वो है 20 टू 30 ग्राम्स और फिर बाकी चीज़ें आप इनके साथ ऐड करते हैं जैसे कि प्रोटीन है, हेल्दी फैट है। लेकिन most of us are eating 60 to 70 grams of oats in one serving. This is because हम इसे एसोसिएट करते हैं हेल्दी ईटिंग के साथ। हम सोचते हैं हम हेल्दी ही तो खा रहे हैं, पोर्शन कंट्रोल एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
जो न्यूट्रिशनल फैक्ट्स को देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 30 ग्राम ओट्स के अंदर ही 115 कैलोरीज होती हैं और अगर आप ज़्यादा, मोस्टली लोग इसे थ्री टाइम कंज्यूम करते हैं तो खाली ओट्स से आपको इतनी कैलोरी मिल रही है। फिर आप इसमें एड ऑन्स भी करते हैं, जैसे कि अगर आप इसमें नट्स एंड सीड्स ऐड कर रहे हैं, मिल्क ऐड कर रहे हैं, योगर्ट ऐड कर रहे हैं। So I just want to say कि अगर आप एक्सेस में खाएंगे तो वेट लॉस करने की बजाय ये वेट गेन का भी कारण बन सकते हैं। तो मॉडरेशन में ज़रूरी है आप ओट्स भी और ड्राई फ्रूट्स भी इसके साथ जो ऐड करते हैं। Remember that no single food, just like any other food, oats भी कोई मैजिक फूड नहीं है कि अकेले उन्हें खाने से आपका वेट लॉस हो जाएगा। ओवरऑल आपको एक बैलेंस डाइट, एक न्यूट्रिशनल डेंस डाइट चाहिए होती है। साथ ही एक्सरसाइज एंड हेल्दी लाइफस्टाइल भी ज़रूरी है।
नेक्स्ट इज, या तो लोग इसके अंदर प्रोटीन कम ऐड करते हैं या फिर प्रोटीन के कुछ ऐसे सोर्स ऐड करते हैं जो, जो कैलोरी डेंस हैं। जैसे कि जो लोग स्वीट ओट्स खाते हैं वो बहुत ज़्यादा नट्स एंड सीड्स इसके अंदर ऐड करते हैं जो कैलोरी डेंस होते हैं। एक ओट की स्मूदी जिसके अंदर आपने milk and nuts and seeds and fruits को ऐड किया है उसके अंदर 400 से 600 कैलोरीज तक हो सकती हैं, लेकिन हम उसे कंज्यूम करने के बाद यही सोचते हैं कि हमने बहुत लाइट कंज्यूम किया है, बट आपने काफ़ी ज़्यादा कैलोरी कंज्यूम कर ली होती है। आप इनके साथ किस चीज़ों को कंबाइन कर रहे हैं उसके लिए भी आपको काफ़ी माइंडफुल होना पड़ता है। अगला है, जब आप सिर्फ ओट्स को कंज्यूम करेंगे तो आप बाकी न्यूट्रिएंट्स से अपने आप को प्रिवेंट करेंगे, डिप्राइव करेंगे। जैसे कि हमारे पास इतने सारे मिलेट्स हैं, इतने सारे और भी ग्रेन्स हैं जिसके अंदर अलग-अलग तरह के न्यूट्रिएंट्स आपको मिलते हैं। जैसे कि रागी है which is rich in iron and calcium, we have amaranth, we have quinoa, we have millets like bajra, jowar. अगर आप सिर्फ ओट्स खाएंगे तो बाकी न्यूट्रिएंट्स आपको कहाँ से मिलेंगे जो ओट्स के अंदर मिसिंग होते हैं। ओट्स के अंदर कंप्लीट प्रोटीन भी नहीं होता है, ऐसे में आपको इसे ऐड करना पड़ता है बाकी चीज़ों के साथ ताकि आपको कंप्लीट प्रोटीन मिले। गट से रिलेटेड हुई बहुत सारी रीसेंट रिसर्च एंड स्टडीज़ ये प्रूव कर चुकी हैं कि आपको 30 टाइप्स के डिफरेंट प्लांट बेस्ड फूड अपनी डाइट में कंज्यूम करने होते हैं ऑन अ वीकली बेसिस ताकि आपका गट हेल्दी रहे। ऐसे में अगर आप सिर्फ ओट्स खाएंगे तो आपको कहाँ से वो बाकी प्लांट्स एंड बाकी न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे। तो आई ऑलवेज रिकमेंड कि आप 5 ग्रेन एट ए टाइम अपनी डाइट के अंदर on a weekly basis add करें, जिसमें से एक मिलेट भी हो सकता है। आप राइस कंज्यूम करते हैं, आप होल व्हीट कंज्यूम करते हैं, आप ओट्स कंज्यूम कर सकते हैं, बेसन कंज्यूम कर सकते हैं, कोई भी दाल का फ्लावर ऐड कर सकते हैं।
आप टाइम टू टाइम अपने ग्रेन्स को चेंज भी कर सकते हैं। जैसे इंडिया के अंदर बहुत सारे सीज़न होते हैं तो आप अपने ग्रेन्स को सीज़न के हिसाब से साइकिल कर सकते हैं, अवेलेबिलिटी के हिसाब से, यानी कौन-कौन से आपके आसपास अवेलेबल हैं, सस्ते हैं, उन्हें आप चूज़ कर सकते हैं। तो बहुत आसान है यहाँ पर ये।
नेक्स्ट जब हम ग्रेन्स की बात करते हैं तो ओट एक ऐसा ग्रेन है जिसके अंदर एंटी न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा पाए जाते हैं as compare to wheat also. तो अमेरिका में हुए बहुत सारी स्टडीज़ में पाया जा चुका है कि इसके अंदर ग्लाइसोफेट होता है।
सो एंटी न्यूट्रिएंट्स की बात करें तो जितने भी ग्रेन्स होते हैं, सीड्स होते हैं, नट्स होते हैं, यानी मोस्टली प्लांट फूड्स के अंदर एंटी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि फाइटेट होते हैं, लेक्टिन है, टेनिन्स है, ऑक्सलेट हैं। ये सारे बेसिकली आपकी बॉडी के अंदर जब आप खाना खाते हैं तो मिनरल्स के अब्जॉर्प्शन को ऑब्स्ट्रक्ट कर सकते हैं, रोक सकते हैं। तो ऐसे में ओट्स के अंदर भी ये काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। तो अगर आप ज़्यादा ओट्स खाएंगे तो इनकी वजह से मिनरल का अब्जॉर्प्शन कम हो सकता है। साथ ही बहुत सारे केमिकल्स ऐसे हैं जो स्पेशली ओट्स के अंदर ज़्यादा पाए जाते हैं, जैसे कि ग्लाइसोफेट मैंने कहा। और ये जो ग्लाइसोफेट है वो जब क्रॉप जो रेडी हो जाती है उसे ड्राई करने के लिए यूज़ किया जाता है। ये आपके गट बैक्टीरिया को वीकन कर सकता है अगर आप रेगुलरली खाते हैं। और भी कुछ टॉक्सिन केमिकल्स होते हैं जो एग्रीकल्चरल पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं ओट्स की खेती में, जो आपके लिए हानिकारक हो सकते हैं।
ओट्स कम्प्लीटली ग्लूटेन फ्री भी नहीं होते हैं। आप बहुत सारे ओट्स के पैकेज पे देखेंगे जहाँ पर लिखा होगा कि इसे प्रोसेस किया गया है बाकी चीज़ों के साथ जिनके अंदर ग्लूटेन होता है।
तो in general yes, oats are considered gluten free, लेकिन ओट्स के अंदर ग्लूटेन से ही मिलता जुलता एक ऐसा प्रोटीन होता है जो आपको एलर्जी कर सकता है, यानी कई लोग उससे एलर्जिक हो सकते हैं जिन्हें पता नहीं है, और वो प्रोटीन होता है एवेनिन, और ये जो है हाईली एलर्जिक होता है। तो अगर ओट्स के खाने के बाद आपको प्रॉब्लम हो रही है और स्टिल आप इसे खा रहे हैं बिकॉज आपको वेट लॉस करना है, then I would not recommend it. तो इससे भी आपको थोड़ा सा माइंडफुल रहना होता है।
Because it is dense in soluble and insoluble fibre, तो ये आपको ब्लोटिंग भी कॉज कर सकता है अगर आप एक्सेस में कंज्यूम करते हैं। तो इन शॉर्ट मैं हमेशा रिकमेंड करती हूँ कि आप खाएं ओट्स को। मैं भी बहुत सारी रेसिपीज़ इसकी शेयर करती हूँ, लेकिन मॉडरेशन में ऑन अ डेली बेसिस खाने की ज़रूरत नहीं है। हफ्ते में दो या तीन बार इसे अपनी डाइट के अंदर ब्रेकफास्ट में या डिनर में ऐड कर सकते हैं आप, या लंच में भी ऐड कर सकते हैं। इसके अच्छे फॉर्म को ऐड करें। Quick oats आप रख सकते हैं अपनी बार्स के लिए, आप क्विक अगर कोई ब्रेकफास्ट करना चाहें, but apart from that give rolled oats a try. आप ओट्स के दलिया को भी ट्राई कर सकते हैं, which is a better option when it comes to glycemic index, ताकि आपका ब्लड शुगर लेवल जो है वो राइज ना हो और आप ज़्यादा सेटिस्फाइड फील करें। तो आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहेगा। Thanks for watching. Stay healthy, stay fit, stay active and I will be back very soon. Until next time, you take care. Bye bye.